हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी? बहुत लंबे टाइम से हमने सेल Biology के वीडियोस को अपने चैनल Dr Eagles Biology पे अपलोड नहीं किया है, क्योंकि कंटिन्यूअसली बीच में पहले तो मेरा एग्जाम आ गया था और उसके बाद मैं ह्यूमन रिप्रोडक्शन के वीडियोस को अपलोड करने में बिजी रहा था। तो 11th के बहुत सारे बच्चों और टारगेट बैच के बहुत सारे बच्चों का मैसेज आया हुआ था कि सर साथ में ये चैप्टर भी कंटिन्यू करो। तो अब हम पैरेलली दोनों चैप्टर को रन करते जाएंगे। हम अल्टरनेट के अंदर एक दिन ह्यूमन रिप्रोडक्शन का वीडियो और एक दिन सेल Biology का वीडियो अपलोड करते जाएंगे। जैसे जैसे ये चैप्टर फिनिश होंगे उसके बाद भी सिमिलर पैटर्न रखेंगे, एक दिन एक वीडियो 11th का और एक दिन एक वीडियो 12th का, और आगे जाकर अगर जरूरत पड़ी तो हम हर दिन दोनों के वीडियोस भी अपलोड किया करेंगे। सेल Biology के बहुत टाइम पहले रिकॉर्ड किए गए वीडियो में हमने animal cell की ड्राइंग को सीखा था। आज के वीडियो में हम plant cell, plant cell की ड्राइंग को सीखने का काम करेंगे। ड्राइंग बनाने के साथ साथ मैं बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट भी आपको बताऊंगा। कोशिश करिएगा कि टॉपिक को सुनने के साथ साथ आपको याद भी करना है। आप ड्राइंग को देखने के साथ साथ अपनी खुद के कॉपी में भी वो diagram बना सकते हैं। चलो आओ स्टार्ट करते हैं। आ जाओ आ जाओ नीचे स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले हम plant cell के बाहर की आउटलाइन को बनाएंगे। ये जो लाइन आपको बनते हुए दिखाई दे रही है ये मिडिल लैमेला या मध्य पटलिका परत है। धीरे धीरे जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे आपको मैं इसके बारे में समझाऊंगा। ये आउटर प्रोजेक्शन, ये जो बाह्य वृद्धियां दिखाई जा रही है, ये सेल का पार्ट नहीं है, ये इसकी नेबरिंग सेल को रिप्रेजेंट करने का तरीका है। अंदर की तरफ हमने वैक्यूल और न्यूक्लियस को बनाया था। अब हम जो डार्क ब्लैक कलर की दो लाइनिंग्स को साथ साथ में बना रहे हैं बाहर की तरफ और अंदर की तरफ, वो तो सेल मेम्ब्रेन्स को रिप्रेजेंट करती है। अब जैसे जैसे ये लेयर्स बना रहा है डिजाइनर, वैसे वैसे साइड में मैं आपको एक पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट को समझा देता हूं, सिखा देता हूं। देखो ये जो हमें लेयर्स का सेट दिख रहा है ना राइट साइड में कॉर्नर की तरफ, इसके लेफ्ट साइड में तो मान लो कि सेल फर्स्ट है और इसके राइट साइड में मान लो कि सेल नंबर सेकंड है। तो ये जो रेड कलर के दो एरो आपको दिख रहे हैं उसमें से लेफ्ट साइड वाली जो ब्लैक लाइन है वो सी वन की सेल मेम्ब्रेन है और राइट साइड की तरफ जो आपको रेड एरो दिख रहा है वो जो लाइन इंडिकेट हो रही है ब्लैक कलर की, वो आपके सेल नंबर टू की सेल मेम्ब्रेन है। अच्छे समझना इस कॉन्सेप्ट को। अब देखो बीच में जो एक ब्लैक कलर की लाइनिंग है दोनों के बीच में, वो होती है मिडिल लैमेला या मध्य पटलिका। अब क्वेश्चन ये आया कि सर वहां पर अगर मिडिल लैमेला है, लेफ्ट और राइट साइड वाली ब्लैक लाइंस अगर सेल मेम्ब्रेन है तो फिर सेल वॉल कहां चली गई? तो सेल वॉल मिडिल लैमेला और सेल मेम्ब्रेन के बीच का जो एरिया है ना, जो यहां पर आपको ट्रांसपेरेंट या व्हाइट दिख रहा है, मैं एक कलर diagram दिखा देता हूं, उसके अंदर वो आपको एक अलग ब्राउन कलर का दिखाई देगा, वो सेल वॉल मटेरियल होता है। I hope आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया है। अब हम वैक्यूल या रिक्तिका की आउटलाइन को बनाएंगे।
इस सेल ऑर्गेनल वैक्यूल या रिक्तिका के अंदर कलेक्टिव मटेरियल जैसे कि वाटर, जैसे कि आयन, जैसे कि सैप या रस, ये सब इकट्ठा रहते हैं। अब इसके सराउंडिंग में हम लेंस शेप के क्लोरोप्लास्ट, लेंस आकृति के हरित लवक बना रहे हैं। अभी जो क्लोरोप्लास्ट बन रहे हैं ये क्लोज्ड हैं, मतलब हम इनको ओपन करके नहीं देख रहे, आगे जाकर ओपन करके भी बनाया जाएगा। अब हम माइटोकॉन्ड्रिया ड्रॉ कर रहे हैं। माइटोकॉन्ड्रिया भी डबल मेम्ब्रेनस सेल ऑर्गेनल है क्लोरोप्लास्ट की तरह। इसके अंदर की तरफ ये जो इनर सेल मेम्ब्रेन में फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस हम बना रहे हैं, ये फिंगर लाइक या अंगुली के उभारनुमा जो स्ट्रक्चर्स हैं उनको क्रिस्टी कहते हैं। ऐसे माइटोकॉन्ड्रिया हमें plant cell की बजाय animal cell में ज्यादा मिलेंगे। क्यों? क्योंकि एनिमल सेल्स की एनर्जी की रिक्वायरमेंट plant cell के कंपैरिजन में ज्यादा होती है। अब हम बनाएंगे न्यूक्लियस और न्यूक्लियस के सराउंडिंग में बनाएंगे रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को। न्यूक्लियस भी डबल मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर होती है। इसको ओपन करके दिखाया जा रहा है ताकि ये दिखाया जा सके कि न्यूक्लियर पोर से रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कनेक्टेड रहती है। अब ये जो बॉर्डर बन रहा है उसके बीच-बीच में देखो गैप दिए गए हैं, वो न्यूक्लियर पोर्स होते हैं। अब इसके सराउंडिंग में ये जो सेल ऑर्गेनल बन रहा है ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है। इन एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को राइबोसोम की प्रेजेंस के बेसिस पर हम दो टाइप में क्लासिफाई करेंगे। जिन पर राइबोसोम प्रेजेंट होगा उनको हम आर ई आर या रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहेंगे, और जिनके ऊपर वो राइबोसोम प्रेजेंट नहीं होंगे उनको हम स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम नाम देंगे। तो अभी जो क्लोज एसोसिएशन में बन रहे हैं वो है रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। ये छोटे-छोटे गोले जो इन पर बनाए गए हैं वो राइबोसोम है। देखो ये भी राइबोसोम, राइबोसोम, ये राइबोसोम को ड्रॉ किया जा रहा है। और साथ में आप ये भी नोटिस कर सकते हैं कि ये जो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है ना, वो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन केंद्रक की झिल्ली से भी कनेक्टेड होती है। ये छोटे-छोटे सर्कल न्यूक्लियस पर न्यूक्लियर पोर थे और सेंटर में ये आपका क्रोमेटिन मटेरियल है। अब आगे बढ़ेंगे हम और बनाएंगे हम गोल्जी कॉम्प्लेक्सेस को। गोल्जी बॉडी के अंदर हमें ट्यूब्यूल्स लाइक स्ट्रक्चर मिलती है। ये गोल्जी बॉडी न्यूक्लियस और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के पास में ही रहती है क्योंकि इसका फंक्शन इनसे कनेक्टेड है। अब हम स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम्स को बना रहे हैं। आप ये नोटिस कर पा रहे होंगे कि एक तो ये न्यूक्लियस से डिस्टेंस पर है, दूसरा इन पर राइबोसोम नहीं है। देखो ये अलग-अलग वेरिएबल डिस्टेंस पर मिल रही है। कौन? एस ई आर या स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। पर जो आर ई आर थी ना वो न्यूक्लियस के पास में ही थी। आर ई आर न्यूक्लियस से डिस्टेंस पर नहीं मिलेगी, वो न्यूक्लियस के पास में ही मिलेगी। क्यों, हम ये उसी टॉपिक में पढ़ेंगे। अब हम गोलाकार या सर्कुलर लाइसोसोम्स को बना रहे हैं। ये लाइसोसोम्स भी plant cell में animal cell के कंपैरिजन में कम होते हैं क्योंकि डाइजेशन plant cell में कम होता है।
अब जिस स्ट्रक्चर को हम बना रहे हैं वो है ओपन क्लोरोप्लास्ट। इस ओपन क्लोरोप्लास्ट जो कि डबल मेम्ब्रेनस सेल ऑर्गेनल है, इसके अंदर अभी बन रही है जो कॉइन लाइक स्ट्रक्चर है ना, ये कॉइन्स होते हैं थाइलेकॉइड। ये थाइलेकॉइड वही स्ट्रक्चर है जिसके अंदर फोटोसिंथेसिस का फंक्शन होता है। इसी में फोटोसिंथेसिस या प्रकाश संश्लेषण होता है, याद रखना। अब हम बना रहे हैं राइबोसोम, जो किसी भी सेल का स्मॉलेस्ट सेल ऑर्गेनल, सबसे छोटा कोशिकांग है। ये जो राइबोसोम है दाने दाने की तरह होता है, और अजय देवगन ने तो पहले से बोला वही है कि दाने दाने में केसर का दम विमल गुटका। पर अपने को सेल biology में ये ध्यान रखना है कि दाने दाने में केसर का दम है, इसका मतलब राइबोसोम है और प्रोटीन बनाने का दम है उसके अंदर। तो अब देखो, पढ़ते पढ़ते हो जाते हैं बच्चे बोर, तो करते हैं एंटरटेनमेंट या टाइम पास, बढ़िया वाला मस्त वाला एकदम। ये वीडियो देखो, फिर हम इस सेल के diagram की लेबलिंग करके इस टॉपिक को पूरा रिवाइज करेंगे बहुत फास्ट वे के अंदर।
पहले हम छुट्टियों के मजे लिया करते थे, अब छुट्टियाँ हमारे मजे ले रही हैं। It's called karma.
चलो अब करते हैं लेबलिंग के थ्रू इस पूरे के पूरे वीडियो को रिवाइज। हम राइट साइड के अंदर क्लोरोप्लास्ट जहां आपको लेबल किया हुआ दिख रहा है वहां से स्टार्ट करेंगे। तो one number labelling chloroplast, second number nucleus, third number पर गोल्जी कॉम्प्लेक्स, फोर्थ नंबर पर सेल वॉल। देख लो सेल वॉल को कहां लेबल किया गया है, दोनों ब्लैक लाइंस के बीच के एरिया में सेल वॉल लेबल किया गया है। फिर आ गई adjacent cell wall. Adjacent cell wall का मतलब क्या है, जो नेबरिंग सेल है ना, जो पड़ोसी सेल है, जो पास वाली सेल है, ये सेल वॉल उसकी है। फिर सिक्स नंबर पर राइबोसोम, छोटे छोटे दाने। फिर इधर आ जाओ लेफ्ट साइड में अप टू डाउन स्टार्ट करते हैं। सेवन नंबर पर आ गई आपके रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, खुरदरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका। फिर उसके जस्ट नीचे माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया के नीचे nine number smooth endoplasmic reticulum S E R. S E R को आप फिर से नोटिस कर सकते हैं, ये न्यूक्लियस से डिस्टेंस पर है, न्यूक्लियस के पास में नहीं है। फिर टेंथ नंबर पर देखो वैक्यूल या रिक्तिका, इसका फंक्शन आपको बताया था। साथ ही साथ अब यह भी ध्यान रखना कि जो animal cell होती है ना, उस animal cell के अंदर ये टेन नंबर की जो वैक्यूल है वो लार्ज साइज की प्रेजेंट ही नहीं होती। Large vacuole is absent in animal cell. Animal cell में वैक्यूल या रिक्तिका मिलेगी तो वो गोल्जी बॉडी के साथ एसोसिएशन में मिलेगी और वो भी मल्टीपल नंबर में और स्मॉल साइज की मिलेगी। फिर इलेवन नंबर की लेबलिंग होगी आपके लाइसोसोम। अब कुछ लेबलिंग ऐसी भी है जो इस diagram के अंदर ऑलरेडी की गई नहीं है, हम उन लेबलिंग को और ऐड कर लेते हैं। उसमें आएगी एक तो हमारे सेल मेम्ब्रेन, कोशिका झिल्ली, एक आएगी मिडिल लैमेला, मध्य पटलिका, फिर एक आएगा प्लाज्मोडेस्मेटा। ये प्लाज्मोडेस्मेटा की जो ट्यूब्स है ये मैं आपको इंडिकेट करके दिखा रहा हूं एरो से, ये वो स्ट्रक्चर होती है जो दो नेबरिंग प्लांट सेल्स को, मतलब दो पड़ोसी पादप कोशिकाओं को आपस में जोड़ने का, इंटरकनेक्ट करने का फंक्शन करती है। इसी के थ्रू मटेरियल्स या पदार्थ एक plant cell से दूसरी plant cell के अंदर ट्रांसफर होते हैं, ये अच्छे से याद रखना। उसके अलावा जो पतले पतले फिलामेंट होते हैं वो होते हैं आपके माइक्रोफिलामेंट एंड माइक्रोट्यूब्यूल्स। इस तरीके से ये इसकी लेबलिंग पूरी होती है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक टाटा बाय बाय।